Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं selan exploration technology limited के बारे में और ये कंपनी का वेबसाइट मैंने ओपन करके रखा है और इसके बारे में इसलिए हम आज बात करेंगे क्योंकि आज मैंने इसमें प्रॉफिट बुकिंग किया है, ठीक है। तो उसमें मेरी एंट्री कहाँ थी, एग्जिट कहाँ लिया मैंने, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। प्लस इसका शेयर का पूरा डिटेल्स हम देखेंगे, पूरा एनालाइज करेंगे और आगे इसमें क्या स्कोप है वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो चलो अभी हम इसका वेबसाइट पे थोड़ा डिटेल देख लेते हैं कि ये कंपनी का बिज़नेस क्या है। तो कंपनी का बिज़नेस है ऑयल एक्सप्लोरेशन का। यहाँ पे आप देख सकते हो इनके पाँच डिस्कवर डिस्कवर्ड फील्ड्स है और ये कितना मिलियन का इनका 170 मिलियन ये ऑयल एंड गैस ये करता है, डिस्कवर किया, और 3 मिलियन BOE प्लस है। तो ये सारे चीज़ें इनका और 100% इक्विटी इन ऑल प्रोजेक्ट्स है इनका पूरा 100% इक्विटी खुद का है ये। और ये डेट फ्री कंपनी है 17 मिलियन यूएसडी के साथ और 1985 में ये फाउंडेड फाउंडिंग ईयर है इनका। तो मतलब ये टाइम पे ये बिज़नेस इनका स्टार्ट हुआ था 1985 में। तो और यहाँ पे इनका काम कैसा होता है, ऑयल एक्सप्लोरेशन कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाया है, ठीक है। तो और इनका कॉरपोरेट ऑफिस कहाँ पर है, ये गुजरात का कंपनी, गुजरात में इनका कॉरपोरेट ऑफिस है। और कंप्लायंस ऑफिसर कौन है, ये सारी डिटेल यहाँ पे दिया है, ठीक है। और अभी हम इसका शेयर देखेंगे। आपको तो पता चल गया कि ये ऑयल की कंपनी ऑयल एक्सप्लोरेशन करती है, ठीक है। तो जैसे ONGC होती है और अदर कंपनी है, गवर्नमेंट की कंपनी है, वैसा ये भी एक काम इनका भी यही है, ठीक है, ऑयल एक्सप्लोरेशन का है। अभी हम इसका अभी शेयर देखेंगे, शेयर कैसा है। तो यहाँ पे टिकट टेप पे हम आते हैं तो शेयर यहाँ पे अभी का जो प्राइस चल रहा है इसका 157.65 का है करंट प्राइस। और इसमें इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट में यहाँ पे तीन चीज़ें पॉजिटिव बता रही है और दो, एक तो इनसफिशिएंट डेटा आ रहा है, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है इंट्रिंसिक वैल्यू का। तो ऑलरेडी बता दूँ कि इंट्रिंसिक वैल्यू ऑलरेडी कम ही होगा क्योंकि जब से कंपनी स्टार्ट हुई है तब से इसका प्राइस जो ज़्यादा होना चाहिए उतना नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे रिटर्न वर्सेस एफडी रेट ये भी अच्छा नहीं है, मतलब कंपनी ने रिटर्न अच्छे नहीं दिए एफडी के अगेंस्ट। अगर हमने एफडी किया होता तो उसके रिटर्न अच्छे मिल जाते, लेकिन इसमें इन्वेस्ट करके रखते तो रिटर्न अच्छे नहीं मिलते। ये लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे डिविडेंड अच्छा दे रही है ये कंपनी, Stock offer good dividend returns, तो कितना डिविडेंड देती है ये भी हम आगे देखेंगे। और एंट्री पॉइंट अच्छा है अभी, इसमें बाय करके चल सकते हैं, ऐसा इनका कहना है कि अभी एंट्री पॉइंट सही है, अभी ये ओवरबॉट जोन में नहीं है। और नो रेड फ्लैग मतलब कंपनी के डूबने के चांसेस ज़्यादा नहीं है, टेंशन नहीं है इसमें इन्वेस्ट करने से। इसका सेक्टर कौन सा है यहाँ पे लिखा रहता है, oil and gas exploration production का है, स्मॉल कैप कंपनी है, 236 करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल है, ठीक है। और ये इसका मॉडरेट रिस्क बता रहा है यहाँ पे, स्टॉक मॉडरेट रिस्क मतलब मीडियम रिस्क है, इसमें वॉलेटिलिटी के हिसाब से बता रहा है। यहाँ पे निफ्टी जितना वॉलेटाइल होता है उससे इतने गुना वो स्टॉक भी वॉलेटाइल होता है। तो ये वॉलेटिलिटी आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगी। ये तो वन डे का चार्ट है, अभी हम वन वीक का देखते हैं रिटर्न कितना दिया है इसने। वन वीक का रिटर्न है लगभग एक पौना परसेंट है, मतलब zero point seven seven percent है। तो एक परसेंट से भी कम रिटर्न इसने एक वीक में दिया है इसने, क्योंकि ये देखो वॉलेटिलिटी ये शेयर्स में कितनी दिख रही है, तो इसी वजह से इसको इतना ये वॉलेटाइल होता है। और हाई रिस्क बोला जाए, मॉडरेट रिस्क है, हाई भी नहीं मॉडरेट रिस्क है। और यहाँ पे ये वन मंथ का चार्ट देख लो तो वन मंथ में इसने लगभग अच्छा रिटर्न दिया है, छब्बीस परसेंट तक रिटर्न दिए है इसने, ठीक है। वन मंथ में ये कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न दे दिया है। और तेईस परसेंट रिटर्न इसने एक साल में दिए हैं, तो वन मंथ के रिटर्न के मुकाबले ये एक साल का रिटर्न कुछ भी नहीं है, ठीक है। एक साल से भी इन्वेस्ट करके रखते तो उतना ही रिटर्न मिलता, और एक महीने पहले भी इन्वेस्ट करते तो लगभग उतना ही रिटर्न मिल जाता, ठीक है। पाँच साल वाले को रिटर्न्स नेगेटिव है, मतलब इसी वजह से बोला कि ये रिटर्न वर्सेस एफडी अच्छा नहीं है, इससे अच्छा हम एफडी में डालते तो वो पैसा तो बढ़ता लॉन्ग टर्म के लिए। तो इस, इस हिसाब से उनको ये रेड पॉइंट है, रेड फ्लैग है। और ये डाउन ही आ रहा है, मतलब ये one eighty nine, one ninety से ये शेयर्स देखो कितना अप डाउन अप डाउन होते होते फिर यहाँ पे एकदम डाउन आ गया जैन 2020 में, या मार्च का ये मार्च 2020, ये तो कोविड के टाइम का है, पेंडेमिक के टाइम का, तो वहाँ से फिर ये बाद में बढ़ना चालू हुआ। बट पाँच साल का रिटर्न इसका ख़राब ही है, सत्रह परसेंट तो डाउन ही है। और इसका मैक्स देखेंगे हम तो मैक्स में इसने डबल किया है, मतलब दो हज़ार छः से कंपनी है, 2006 से कंपनी ने शेयर खाली इतने साल में, 2006 से कितने साल हो जाते हैं काउंट कर लो, तो उतने साल के अंदर इसने रिटर्न बहुत ख़राब दिए, मतलब एक सौ डबल ही हुए हैं। और लगभग कितने साल लगे इसको, चार और दस चौदह और ये ऊपर के दो यानी सोलह साल। तो सोलह साल के अंदर ये शेयर ने बहुत ख़राब रिटर्न दिए हैं, ठीक है। तो कोई अच्छा रिटर्न ये है नहीं। सोलह साल के अंदर अगर पैसा डबल हो रहा है तो इससे अच्छा एफडी कर लेते या एलआईसी वगैरह में डाल देते, वही परवड़ जाता है, ठीक है। तो ये शेयर ने उस हिसाब से रिटर्न नहीं दिए लॉन्ग टर्म वालों को सोलह साल के अंदर, ठीक है। तो ख़राब रिटर्न है ये और डबल ही हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक बार बीच में हाई दिया था इसने 630 तक का या six six seven, six double seven का इसने हाई मारा था, फिर वहाँ से फिर ये शेयर ज़बरदस्त गिरा था। तो ये 2014 की बात है, तो 2014 में इसने लॉस कराया बहुत लोगों का, ठीक है। और एसआईपी अगर करते हैं तो एसआईपी वा, वालों को भी कोई ख़ास रिटर्न नहीं देता, चार साढ़े चार परसेंट रिटर्न देता है। इससे अच्छा आप सेविंग में रखते हैं, ये पाँच साल का रिटर्न है, इससे अच्छा सेविंग में आपके पाँच साल में पैसे और अच्छे रिटर्न मिल जाते हैं, ठीक है। अभी हम इसका अभी selan का स्क्रीनर पे देखेंगे, स्क्रीनर पे क्या डेटा आ रहा है। तो स्क्रीनर पे मैं इसका वेबसाइट ओपन कर देता हूँ। तो ये स्क्रीनर का डेटा है, ठीक है। तो स्क्रीनर पे हम पहले प्रॉज एंड कॉन्स देखेंगे और यहाँ पे है, इसमें प्रॉज में ज़्यादा पॉइंट्स, प्रॉज में जितने हैं उतने ही कॉन्स में है। तो ये कंपनी हैज़ रिड्यूस डेप्ट, यानी कंपनी इज़ ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री। तो वहाँ पर भी इसके वेबसाइट पे भी डेप्ट फ्री लिखा था और यहाँ पे भी कल कंपनी इज़ ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री बता रहा है। तो वो हम आगे भी देखेंगे कि सच में लोन है या नहीं है इस पर, ठीक है। कंपनी हैज़ रिड्यूस डेप्ट, डेप्ट भी उन्होंने था तो कम किया है और अभी वो ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। और stock is trading 0.73 time its book value, तो ये भी पॉजिटिव बताया है। और company has been maintaining healthy dividend pay out, तो पे आउट भी अच्छा, डिविडेंड भी अच्छा दे रही है, ये भी बता रहे हैं 57% तक का। और यहाँ पे नेगेटिव में चीज़ें क्या बताए, the company has deliver poor sales growth, sales growth बहुत ख़राब है चार साढ़े चार साल का, पाँच साल के हिसाब से, ठीक है। और promoter holding is low, promoter का होल्डिंग ही बहुत कम है, ये नेगेटिव पॉइंट है कि प्रमोटर जो मालिक, जो ऑनर होते हैं, फाउंडर होते हैं, उनके पास ही शेयर्स कम है, ये एक नेगेटिव पॉइंट बता रहे हैं यहाँ पे। और company has low return on equity, तो रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत कम है, इक्विटी पे रिटर्न वो कम निकाल रहे हैं लास्ट तीन साल से। और earning includes and other income of, तो अर्निंग में अदर इनकम भी है कंपनी का साढ़े मतलब साढ़े सात करोड़ या seven point eight zero crore, सात करोड़ अस्सी लाख का अदर इनकम है कंपनी के पास, ठीक है। तो अभी हम इसमें इसका क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो देखो 20 करोड़ 2018 से ये दिसंबर का, तो 20 करोड़, 21 करोड़, 22 करोड़, 22 करोड़, 24 करोड़। फिर यहाँ पे 2000 जून में सेल्स कम हुआ 8 करोड़, फिर 13 करोड़, फिर 12, देखो सेल्स फिर कम होते होते फिर यहाँ पे फिर से वही रेंज में आ गया 18 करोड़ तक तो सितंबर में आ गया। फिर एक्सपेंसेस मतलब लगभग वही रहे हैं, तो उस वजह से कभी-कभी लॉस भी हो गया इनको, ठीक है। एक्सपेंसेस कम नहीं हुए लेकिन सेल्स कम हो रहा था, तो उस वजह से कंपनी को लॉस भी झेलना पड़ा था। और यहाँ पे इंटरेस्ट बहुत कम दे रही है, देखो ब्याज बहुत कम दे रही है, इसका मतलब है लोन भी कम ही होगा, इस वजह से ब्याज इतना कम देती है। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट देख लो कंपनी का, कंपनी का नेट प्रॉफिट पहले 11 करोड़ करती थी, फिर 11 का ही रेंज है, फिर 8 करोड़ 9 करोड़, ये क्वार्टरली है, ठीक है। फिर बाद में देखो कंपनी का नेट प्रॉफिट हो गया 2 करोड़ का, तो लगभग यहाँ पे बीच में लॉस भी दिखाया था, बट अभी फ़िलहाल प्रॉफिट, प्रॉफिट में है, बट पहले जितना था उतना प्रॉफिट नहीं है, तो प्रॉफिटेबिलिटी कम हुआ है ऐसा नज़र आ रहा है। और यहाँ पे हम इसका प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे तो देखो सेल्स में यहाँ पे पूरे साल साल का है, तो 2010 का आ, सेल्स देख लो 70 करोड़ का सेल कर रही थी, कंटिन्यू वही रेंज में चला, फिर थोड़ा बढ़ा, फिर यहाँ पे 101 करोड़ तक गया, फिर 79 62, फिर थोड़ा कम होते गया सेल्स, फिर बाद में देखो अभी यहाँ पर और कम होते गया सेल्स, ठीक है। और अभी का ये जो चल रहा है ये ईयर का ये इतना है। तो और एक्सपेंसेस देखो, एक्सपेंसेस भी लगभग उतने ही हो रहे हैं। यहाँ पे एक्सपेंसेस तो उतने माइनस करने के बाद देखो यही पूरा नेगेटिव चला गया, ठीक है। तो प्रॉफिट ही नेगेटिव चला गया क्योंकि खर्चे इनके बढ़ते जा रहे हैं और खर्चा ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे कंपनी का इंटरेस्ट भी देख लो, चलो यहाँ पे इंटरेस्ट कम है, ब्याज कम, मतलब ऑलमोस्ट डेट फ्री बोला है, इसलिए ये कर्जा भी अभी चुकाने तक आ गया है पूरा इनका, ठीक है। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे फिर भी नेट प्रॉफिट हुआ है, क्योंकि इनका अदर इनकम भी यहाँ पे ऐड होने की वजह से अदर इनकम इन्होंने कुछ कमाया, उसके वजह से प्रॉफिट हुआ, नहीं तो ऑलमोस्ट सेल्स का तो पूरा डाउन हो गया था। तो अदर इनकम भी होना चाहिए कंपनी में, नहीं तो ये हालत हो जाती, फिर इस वजह से ये प्रॉफिट में आ गई कंपनी, सेल्स के वजह से नहीं तो अदर इनकम के वजह से। तो और यहाँ पे इसका पॉजिटिव रिजल्ट फिर आ गया, बट एज़ कंपेयर ये पहले जो प्रॉफिट था उससे बहुत कम होते आया है इसका प्रॉफिट।
अभी हम इसका बैलेंस शीट में देखेंगे तो बैलेंस शीट में बोरोइंग देखेंगे। देखो चौदह पंद्रह करोड़ का इसका लोन था, फिर thirty seven thirty eight crore का लोन हुआ, फिर यहाँ पे ग्यारह करोड़ का है, फिर यहाँ पे ज़ीरो ऑलमोस्ट ज़ीरो चल रहा था। देखो कुछ भी लोन नहीं था, फिर थोड़ा बहुत लोन लिया, थोड़ा और लोन है, फिर बाद में देखो अभी लगभग पचास लाख तक का तो लोन है, फिफ्टी सिक्स लाख तक का, वो भी ऑलमोस्ट डेट फ्री हो जाएगा। और यहाँ पे पूरा पे कर दिया तो कम्प्लीटली डेट फ्री है कंपनी, तो इस वजह से वहाँ पर डेट फ्री लिखा था। ऑलमोस्ट कंपनी हुई ही रहेगी, यहाँ पे सितंबर तक का डेटा है, इसीलिए ऑलमोस्ट कंपनी पे ज़ीरो लोन है, ठीक है। और यहाँ पे जो स्क्रीनर पे जितनी ज़रूरी थी उतना डेटा हमने ले लिया है, देख लिया है। अभी हम इसका इस पे देखेंगे मनी कंट्रोल पे, तो मनी कंट्रोल पे यहाँ पे मैंने इसका शेयर का डिटेल यहाँ पे ओपन किया है, तो N S C B S E दोनों पर ये है, ठीक है। तो इसमें वो वॉलेटिलिटी भी बहुत आ सकती है क्योंकि इसमें वॉल्यूम ज़्यादा ट्रेड होता है। और यहाँ पे देख लो ये कंपनी का प्राइस जो लो इसका 115 का था और 179 का हाई था, और हाई से भी अभी भी पीछे ही है, तो 179 180 तक भी ये जाने के अभी भी चांसेस बाकी है, क्योंकि उसको हाई तो तोड़ना तो पड़ेगा ही, ठीक है, आगे बढ़ने के लिए। तो अभी भी यहाँ पे बाइंग रेंज में ही नज़र आ रहा है। और इसमें स्ट्रेंथ देख लो, नौ स्ट्रेंथ है ये कंपनी के अंदर और सात वीकनेसेस है, दो अपॉर्चुनिटी है और थ्रेट ज़ीरो है। तो नौ स्ट्रेंथ में बता रहा है कि कंपनी का नेट प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है क्वार्टर एंड क्वार्टर, तो नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है क्वार्टर एंड क्वार्टर ऐसा बता रहा है। और वीकनेसेस में बता रहा है insufficient use of capital, capital अच्छा यूज़ नहीं कर रहे, जितना कैपिटल इनके पास पड़ा है तो उसका प्रॉपर यूज़ नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अच्छा नहीं है। तो वो होना चाहिए, ये जो कैपिटल पड़ा है उसका यूज़ होना चाहिए, इसकी वजह से रिटर्न्स और अच्छे हो सकते हैं। अपॉर्चुनिटी में दो बताया कि R S I indicating price strength, R S I अच्छा है बता रहे हैं, ठीक है। आर एस आई की वजह से वो ट्रेडिंग के लिए देखा जाता है कि आर एस आई अच्छा है तो इसमें प्राइस में और भी उछाल आ सकता है। तो यहाँ और थ्रेट तो कुछ भी नहीं है कंपनी में। और मार्केट कैपिटल तो देख लिया टू थर्टी नाइन करोड़ का है। डिविडेंड अच्छा देती है ये तो टिकर टेप पे भी हमको पता चला कि ये अच्छा खासा डिविडेंड देती है, ऐसा वहाँ पर एक पॉइंट था जिसमें तीन तीन परसेंट, तीन सवा तीन परसेंट का रिटर्न है आपको, डिविडेंड है वो एज अ बैंक रिटर्न के आसपास ही है समझ लो, ठीक है, और बैंक इंटरेस्ट के आसपास। और यहाँ पे इसकी डिलीवरी भी अच्छी उठाई जा रही है कि 45 परसेंट तक तो लोग डिलीवरी पे शेयर्स उठा रहे हैं, तो ये भी अच्छा ही होता है संकेत। 20 दिन का एवरेज निकाला तो। और 10 का फेस वैल्यू, पीबी रेशियो भी अच्छा ही रहेगा क्योंकि ऑलरेडी कंपनी डेट फ्री हो गई है इस वजह से। पी महँगा नज़र आ रहा है, पी बहुत महँगा है क्योंकि सेक्टर का पी सोलह है, उससे खुद का इसका पी थर्टी थ्री के अबाव है, ठीक है। तो इस वजह से पी महँगा है। और यहाँ पे इसका अभी हम एडवांस चार्ट देखेंगे तो चार्ट में इसमें एक साल का चार्ट पहले देखेंगे डायरेक्ट ही हम, क्योंकि ऑलरेडी बहुत डेटा हम पहले से स्टडी कर रहे हैं इस वजह से। तो देख लो ये प्राइस जो स्टार्ट हो रहा है 127 के लो से 126 के लो से, फिर अप डाउन अप डाउन ये होता है शेयर्स में। ये फिर पाँच का डिविडेंड देती है बाईस फरवरी को, ठीक है। फिर से फिर थोड़ा अप जाता है, फिर डाउन आता है, फिर यहाँ से इतना डाउन तक ये जाता है 127 से फिर एक लो बनाता है ये 115 का। देखो 115 से फिर एक हाई बनाता है डायरेक्ट 148 का। तो यही चीज़ कमाल होती है Share market में कि आपको सही प्राइस पे एंट्री करना आना चाहिए। देखो उधर एंट्री किया, फिर डाउन आया ये, फिर वहाँ से अप गया, फिर डाउन आया। देखो N S C B S C पे भी हो, बी एस सी का भी शेयर उतना ही वोलेटाइल होता है, बट ये भी शेयर उतना ही वोलेटाइल और एन एस सी पे भी रह के देखो एन एस सी लिखा है, एन एस सी का भी शेयर उतना वोलेटाइल हो सकता है, ठीक है। ये डाउन अप डाउन बहुत हो रहा है। देखो फिर वन सिक्सटी तक गया, फिर डाउन आया, फिर बाद में और ये, तो ये शेयर्स में होता है। फिर अभी देखो ये वन सिक्सटी सेवेंटी नाइन का भी हाई मारा, फिर वहाँ से यहाँ पे डाउन आया वन फिफ्टी का। तो अप डाउन ये करते करते ही शेयर्स लोगों को प्रॉफिट देता है। तो ये ट्रेडर के लिए अच्छा है, स्विंग ट्रेडर हो या शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो, तो सही टाइम पे एंट्री करना उसको आना चाहिए, तो इजीली इसमें रिटर्न्स वो कमा सकता है, ठीक है। तो अप डाउन ये शेयर में बहुत होता है, इस वजह से प्रॉफिट मुझे भी लेने पर मिल गया, क्योंकि और मेरी एंट्री कहाँ थी ये तो मेरे को बताना ही है, क्योंकि यहाँ पे मेरी एंट्री 138 के आसपास, 34, 134 के आसपास थी, तो 134 यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जो प्राइस है 134 का, वहाँ पर एंट्री मेरी हो गई थी, ठीक है। ये दिसंबर का जो भी दिख रहा है। और मोस्ट ऑफ शेयर्स जो मैं नहीं बता पाता हूँ क्योंकि ऑलरेडी सब पे वीडियो डालना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी अगर मैंने चार पांच शेयर्स लिए या शेयर्स है मेरे पास, तो जब जो शेयर्स प्रॉफिट में उसके बारे में मैं पहले नहीं बताता, जो शेयर्स मैं खुद ख़रीद रहा हूँ और ख़रीदा है और अभी भी उसमें अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है तो ही शेयर वो बताता हूँ, ठीक है। अगर कोई शेयर लेने के बाद वो नेक्स्ट डे पाँच पाँच परसेंट दस परसेंट बढ़ गया तो वो नहीं बताता, क्योंकि उसकी उसमें से मैं जल्द से जल्द निकल सकता हूँ, क्योंकि पाँच दस परसेंट ऑलरेडी वो बढ़ने के बाद शायद और एक महीना भी वही रेंज में रहेगा तभी भी नहीं बताता, क्योंकि उसमें जल्दी निकलने, क्योंकि पाँच या दस परसेंट का ही उसके बाद प्रॉफिट बचा रहता है, इस वजह से मैं नहीं बताता। अगर किसी में बीस से ज़्यादा परसेंट बचे हैं प्रॉफिट के तो उसमें आपको बता देता हूँ कि वो ले लो, आपको भी बीस परसेंट या पच्चीस परसेंट ईजिली मिल सकता है। तो इसमें भी ट्वेंटी वन परसेंट मुझे मिल गया, ठीक है। वन थर्टी फोर के आसपास का बाइंग था और उसके बाद ये शेयर ने अच्छा खासा देखो गिर रहा था तब लिया, लेकिन उसके बाद भी थोड़ा गिरा, फिर उसके बाद ये अप गया और रिटर्न दे दिया लगभग 163 के अबाव में निकल चुका हूँ, ठीक है। और उसने फिर भी हाई बनाया तो 165 एट एट फाइव का, बट कोई अफसोस नहीं करने का, क्योंकि उसके बाद शेयर देखो अप डाउन होते रहता है तो फिर से नीचे आया ही, ठीक है। 165 एट फाइव गया, फिर भी 157 आके ये रुक गया। तो यही होता है कि उसके ऊपर गया तो अफसोस करना, फिर नीचे आया तो खुशी होगा मनाना, ये नहीं। हम निकल गए सही टाइम पे, हमने प्रॉफिट ले लिया, उतने में हैप्पी रहना है। फिर बाद में शेयर कितना भी ऊपर जाए या कितना भी नीचे जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। तो ये, ये मेरी एंट्री और एग्ज़िट मैंने बता दिया है कि मेरा 134 के आसपास का एंट्री है और एग्ज़िट आज के दिन ही मैंने किया है, ठीक है। और यहाँ पे पाँच साल का अगर हम इसमें रिटर्न देखेंगे तो पाँच साल में शेयर ने देखो बहुत अप डाउन अप डाउन करके रिटर्न दिए है लोगों को। तो 157 का ही प्राइस नज़र आ रहा है, 153 का प्राइस नज़र आ रहा है लो का, और हाई ज़्यादा है, ठीक है। फिर वही रेंज में ये घूमते घूमते फिर कभी अप डाउन करते करते इसने एक हाई बनाया था, हाई था 270 का, फिर देखो 270 से डाउन आया, फिर डाउन आता है, फिर अप जाता है, फिर यहाँ पे एक डाउन मारता है, 184 के लो तक आता है, फिर यहाँ पे अप जाता है। तो इसने ये शेयर बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिए है इसने, बट ट्रेडर को जो ट्रेडिंग करता है लॉन्ग टर्म वाले के लिए ये इसमें कोई मज़ा नहीं है, क्योंकि अप डाउन अप डाउन करते रहेगा और आपके रिटर्न्स उतने ही रहेंगे, कभी ज़्यादा दिखेंगे कभी कम दिखेंगे, कभी ज़्यादा दिखेंगे कभी कम दिखेंगे, यही चीज़ होते रहेगा। तो इस वजह से कोई आपको रिटर्न अच्छे नहीं मिल पाते हैं। यहाँ से फिर देखो अगर यहाँ पे कोई हाई के आसपास देखो मोस्ट ऑफ लोग लालच में आके जब शेयर बढ़ता है तब भी लेते हैं और गिरता है तो बहुत डरते हैं। तो गिरने के टाइम पे लेना रहता है, तो ये टाइम पे जिसने हाई पे लिया तो देखो उसको ये फिर ये गिरते हुए शेयर को देखना पड़ा रहेगा। तो देखो ज़बरदस्त फिर गिरा, एनएससी का शेयर होके भी देखो वो सर्किट मार मार के नीचे गिरता है। तो ये ज़बरदस्त इतने लगभग ये मार्च के अंदर ही सिक्सटी नाइन के लो तक गया था, ठीक है। तो फिर वहाँ से फिर इसने थोड़ा बहुत अप अपसाइड दिखाया, और ये तो कोविड पेंडेमिक का टाइम है इस वजह से इतना डाउन था। फिर उसके बाद तो कोई भी शेयर इजीली आराम से आपको अच्छा खासा रिटर्न दे देता। तो इसने 69 का जो लो से अभी आपको दिया होता, देखो ये हाई है इसका, तो हाई का हाई इतना 179 का तो ये रिटर्न दे देता 69 से, मतलब दो तीन गुना तो इजीली शेयर आपको कमा के दे देता।
तो और ये शेयर में हमने पाँच साल का चार्ट तो देख लिया, अभी इसका मैक्स देखेंगे कि जो बहुत पुराने हैं इन्वेस्टर्स उनको कितना रिटर्न दिया। तो 2007 से कंपनी तो 2007 से कंपनी का कितना साल हो जाता है वो देख लो, ठीक है। तो लगभग ये कंपनी में 10-15 साल हो जाते हैं, ठीक है। तो 15 साल से कंपनी ने कितने रिटर्न दिए होते हैं, बहुत ख़राब भी, इतने भी कोई ख़ास नहीं है। यहाँ पे देख लो, ये प्राइस स्टार्ट हो रहा है 68 से और अभी रिटर्न है, मतलब मैंने देखा कि आपको बताया कि डबल ही हो जाते, जैसे हमने टिकट टेप पे देखा कि लगभग सौ परसेंट से थोड़ा सा ऊपर था, तो लगभग सौ परसेंट मतलब डबल हो जाते आपके इतने सालों में, पंद्रह सोलह साल में, ठीक है। तो कोई अच्छा यहाँ पे रिटर्न आपको नहीं मिलता। और ये 2006 से है, यहाँ पे 2007 दिखा रहा है, लेकिन ये देखो यहाँ पे अक्टूबर 2006 दिख रहा है, 2 अक्टूबर 2006। तो ये 2006 से ये कंप्लीट इसका रिटर्न लगभग डबल ही होता आपका, तो कोई फ़ायदे का नहीं होता, इतना साल इन्वेस्ट करके आपको सिर्फ पैसा डबल ही हो रहा है, ठीक है। और ये शेयर है तो Share market में ज़्यादा ही रिटर्न आना ज़रूरी होता है। फिर उसके बाद देखो अप जाता है, डाउन आता है, फिर अप जाता है, तो ये शेयर का परफॉर्मेंस ही ऐसा है। फिर देखो ज़बरदस्त, फिर भागते भागते इतना स्पीड में अप देता है, या कौन सा ये लो, ये लो से, ठीक है। ये लो कितने का है, 197 का लो है, वहाँ से ये शेयर इतना ज़बरदस्त रिटर्न दे देता है, बीच में सिक्स डबल सेवन जाता है, हम्म? मतलब तीन गुना चार गुना हो जाता है। फिर वहाँ से देखो ज़बरदस्त गिरता है, तो नवंबर के अंदर ही इतना ज़बरदस्त गिर जाता है, तो पूरा वो ज़मीन छू लेता है, आसमान से ज़मीन छू लेता है। और यही ट्रेडर्स या इन्वेस्टर को देखने मिलता है, अगर कोई गलत शेयर में फंस जाते हैं, लाख रुपए डाल के, दस लाख रुपए डाल के बैठ जाते हैं, तो उनको इसीलिए Share market बदनाम है कि इस टाइप के शेयर में कोई ना कोई किसी का सुन के लेके बैठ जाते हैं, और कितना लेना चाहिए, कैसा लेना चाहिए किसी को नहीं पता, कोई सही से गाइड नहीं करता है। तो इसीलिए ये चैनल है कि आपको शेयर के पूरे परफॉर्मेंस बताएगा, पूरे डिटेल में सारी चीज़ें बताएगा। सिर्फ आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, तो सब्सक्राइब करने में तो कोई घाटा होने वाला नहीं, आपको अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, बाकी डिसीज़न आप पे है, तो आपको जो सही लगे वो आप कर सकते हो, ठीक है। अभी हम इसका आगे और डिटेल देखेंगे। तो यहाँ पे प्राइस परफॉर्मेंस देखो, एक वीक का साढ़े तीन परसेंट तक रिटर्न है, ठीक है। एक महीने का रिटर्न लगभग तेईस परसेंट तक है, और तीन महीने का रिटर्न इसका लगभग पौने तीन परसेंट माइनस में है। और वाई टी डी यानी जनवरी का रिटर्न से इसका इक्कीस परसेंट तक है, और वन ईयर का रिटर्न इसका तेईस परसेंट तक है, और तीन साल का रिटर्न इसका नेगेटिव है, माइनस चौदह साढ़े चौदह परसेंट तक है।
और ये लेटेस्ट न्यूज़, लेटेस्ट मतलब नवंबर का न्यूज़ है कि इसका सेल्स अप हुआ है थर्टी नाइन फोर्टी परसेंट से year on year, last year से अभी के ईयर में इसका जो सितंबर का सेल है वो बढ़ गया था। तो ये एक पॉजिटिव न्यूज़ था इसके बारे में, ठीक है। और इसमें और देखेंगे तो इसका अभी हम फाइनेंशियल्स देखेंगे तो फाइनेंशियल्स कैसे इसके वो देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसके फाइनेंशियल्स हैं, तो रेवेन्यू देख लो इसका 2017 में 55 करोड़ का था, फिर 76 करोड़, फिर 93 करोड़, फिर 89 करोड़, फिर अभी रेवेन्यू कम हो गया। 2021 में इसका रेवेन्यू कम हो गया है। और नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट कंटिन्यूसली बढ़ते गया ये 2017 से 8 करोड़ से 22 हुआ, 22 से 51 करोड़, फिर 2020 से कम होते गया। तो प्रॉफिटेबिलिटी शेयर की कंपनी की शेयर की कम है तो प्रॉफिट कम होते जा रहा है। और हमने देखा भी कंपनी ऑलरेडी डेट फ्री तो है, लेकिन उसमें प्रॉफिट भी नहीं कमा रहे क्योंकि उसके खर्चे ज़्यादा दिख रहे इस वजह से। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो जैसे हमने स्क्रीनर पे देखा कि उसका प्रमोटर का शेयर होल्डिंग बहुत कम है, तो ये प्रमोटर है जिसका तीस परसेंट ही शेयर होल्डिंग है, बाकी सबसे ज़्यादा शेयर्स पब्लिक के पास है। आप, मैं और बाकी लोग जो होंगे उनके पास ये शेयर सबसे ज़्यादा है, तो वही ऑनर है समझो कि उन्हीं के पास सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी स्टेक है। और फिर बाद में थर्ड नंबर पे है एफ आई आई जो फॉरेन के इन्वेस्टर्स हैं, उनके पास भी अच्छा है, बट कम है लेकिन है उसमें इन्वेस्टमेंट। और डी I S भी है जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर है इंडिया के बड़े इन्वेस्टर्स, उनके पास भी अच्छा इसमें इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट पब्लिक का है। और एफ I S और एफ पी I तीन है जो फॉरेन के इन्वेस्टर ओनली थ्री इन्वेस्टर्स है, और अभी रिसेंटली दिसंबर में एक कोई बड़ा है ऐसा यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका हमने पूरा डिटेल देख लिया है शेयर का, कंपनी का, और कंपनी का बिजनेस भी हमने देख लिया, शेयर कैसा ये भी देख लिया, परफॉर्मेंस देख लिया, पूरे पास्ट जब से कंपनी स्टार्ट है तब से हमने देख लिया, मतलब मार्केट में लिस्टेड है तब से सारी चीज़ें हमने देख ली। तो इससे हमको यही पता चला कि ये शेयर में बहुत उछाल आता है, बहुत अप एंड डाउन आते हैं, और ये शेयर ट्रेडिंग के लिए सही है। ट्रेडिंग मतलब ट्रेडर जो होगा जिसको शॉर्ट टर्म ट्रेड करना है उसके हिसाब से अगर जब शेयर नीचे आता है तो लेना है, ऊपर जाता है तो बेचना है। ऐसे ट्रेड कितने बहुत सारे ट्रेड कर सकता है वो एक साल के अंदर ही, और रिटर्न भी अच्छे कमा सकते हैं। बट उसको एंट्री और एग्जिट समझना चाहिए। और लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर थोड़ा रिस्की लगता है क्योंकि इसका लॉन्ग टर्म में ये प्रॉफिट इसने नहीं दिया है किसी को ज़्यादा, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये शेयर थोड़ा ख़राब नज़र आ रहा है क्योंकि इसके प्राइस परफॉर्मेंस देखो और इसके फाइनेंशियल्स देखो तो थोड़ा इसके फाइनेंशियल्स भी ख़राब है, इस वजह से और प्रॉफिट डाउन भी हो रहा है, इस वजह से इसमें थोड़ा रिस्क ज़्यादा है और वॉलेटिल भी बहुत शेयर ज़्यादा है। तो यहाँ पे मेरा यही रिव्यू रहेगा कि इसके बारे में आगे इसमें अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर है या स्विंग ट्रेडर है उनके लिए ठीक है, लॉन्ग टर्म ट्रेडर के लिए ये शेयर्स अच्छा नहीं है और थोड़ा रिस्क इसमें ज़्यादा है, ठीक है। तो आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो चैनल पे ओनली जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आएगी और जो शेयर में मैंने प्रॉफिट लिया है वो बताऊंगा और जो शेयर मैं खुद बाई करता हूँ वो सारी चीज़ें बताता हूँ, ठीक है। तो पूरी डिटेल्स यहाँ पे जो भी जेन्युइन डेटा है वही चीज़ें मैं बताता हूँ, कोई चीज़ें फेक टारगेट फेक इन्फॉर्मेशन नहीं फैलाता। तो इसका जेन्युइन जो भी टारगेट मैंने खुद किए वही टारगेट बताता हूँ। ऑलरेडी प्रॉफिटेबल हो और जो भी प्रॉफिटेबल ट्रेडर है आप उन्हीं को फॉलो करो, चाहे चाहे जो भी हो, चाहे वो इंट्राडे वाला हो या स्विंग ट्रेडर हो या जो भी ऑप्शन ट्रेडर हो, जो भी आपको प्रॉफिट दिखाता है या देखता है जिसका, तो उसको चीज़ को फॉलो करो। और मैं मोस्ट ऑफ यही कहना चाहूँगा, इंट्राडे सबसे ज़्यादा हाई रिस्क होता है, ऑप्शन ट्रेडिंग सबसे ज़्यादा हाई रिस्क है। और लॉन्ग टर्म के लिए बोलेंगे तो अच्छे शेयर्स लेके रखोगे तो अच्छा है और स्विंग ट्रेडिंग बेस्ट है, क्योंकि स्विंग में हमको हर प्राइस पे शेयर्स लेने मिलते हैं और हम उसमें से प्रॉफिट कर सकते हैं। तो ये चैनल ओनली स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से या लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग के हिसाब से बहुत अच्छा है। तो ये चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो लॉन्ग टर्म में या शॉर्ट टर्म में अच्छा खासा गेन कर सकते हो। बट परफेक्ट और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन ही यहाँ पे मिलेगी और आप प्रॉफिटेबल ज़रूर हो, होते जाओगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.